जिला प्रशासन द्वारा वात्सल्यपुरम संस्था के विरुद्ध की गई कार्रवाई के खिलाफ संस्था ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। कोर्ट ने संस्था की याचिका को खारिज कर प्रशासन की कार्रवाई को सही बताया है। अब प्रशासन संस्था के संचालकों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने के साथ ही वहां से मुक्त कराई गई बच्चियों के पुनर्वास पर काम करेगा। देखिए यह खास रिपोर्ट। कलेक्टर के निर्देश पर एसडीएम जूनी इंदौर ने 12 जनवरी को अवैध रूप से संचालित होने वाले एनजीओ वात्सल्यपुरम के खिलाफ कार्रवाई की थी। यहां बिना पंजीयन के देश के विभिन्न राज्यों से लाकर बच्चियों को हॉस्टल में रखा गया था। लड़कियों को हॉस्टल में रखने के नियमों का भी यहां उल्लंघन किया जा रहा था। इस पर एसडीएम ने हॉस्टल को सील कर संचालकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के लिए पुलिस को पत्र लिखा था। इस कार्रवाई को गलत बताते हुए संस्था ने प्रशासन के खिलाफ हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। संस्था ने शासन के खिलाफ उच्च न्यायालय में बंदी प्रत्यक्षीकरण व शासन के द्वारा बच्चियों के अपहरण का आरोप लगाया गया था। कोर्ट ने सभी पक्षों को सुनने के बाद याचिका को खारिज करते हुए प्रशासन की कार्रवाई को सही ठहराया है।
देखिए, निश्चित रूप से हमारे द्वारा आपके माध्यम से भी पहले ही ये सभी को सूचना दी गई थी कि अगर कोई भी इस प्रकार के अनाथालय जो बिना रजिस्ट्रेशन के, बिना सूचना के चल रहे हैं तो कृपया उनकी इन्फॉर्मेशन ज़रूर दें, और अगर कहीं चल भी रहा है तो हम लोग उनका रजिस्ट्रेशन में मदद करेंगे, लेकिन बिना रजिस्ट्रेशन के और सूचना के नहीं चलने चाहिए। लेकिन उसके बावजूद जो वो फैसिलिटी चल रही थी और उस पर हमारे द्वारा जो कार्रवाई करी गई है उसको कोर्ट ने पूरी तरीके से सही ठहराया है। और इसके अलावा भी कई सारी चीज़ें वहाँ से निकल कर आई हैं जिन पर अभी हमारी जांच जारी है और आगे कार्रवाई भी होगी। एक बार पुनः मैं आपके माध्यम से सभी से अपील करता हूँ, अगर इस प्रकार की कोई भी फैसिलिटी चल रही हो तो उसको सूचना अवश्य दें, और अगर आप चला रहे हो तो उसका रजिस्ट्रेशन अवश्य कराएं।
जांच के दौरान बाल गृह का जेजे एक्ट के तहत पंजीकरण न होना, 4 बच्चियों का लापता होना, नाबालिग बालिकाओं से मारपीट, गर्म चमटे से जलाना, निर्वस्त्र करने, खाने न देने जैसी वारदात सामने आने पर संस्था के खिलाफ विजयनगर थाने में विभिन्न धाराओं में अपराध पंजीबद्ध किया गया है। प्रशासन अब इन बच्चियों का पुनर्वास करेगा।
और देखिए, अभी वो जहाँ पर हैं शासकीय फैसिलिटी में भी वहीं पर रखा जाएगा। बाकी उनकी काउंसलिंग और जो कमेटी होगी उसके निर्णय के आधार पर उसको आगे फैसला किया। आपराधिक प्रकरण ऑलरेडी दर्ज किया गया है और इसके अलावा जो जेजे एक्ट है उसके तहत भी कार्रवाई करी जाएगी।
संस्था हॉस्टल की आड़ में अनाथ बच्चों का लेन देन करती थी, इसके साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। Bureau report, MP news, Indore.